तू हेले दूस्त वागत फिर से माय ठीक आरजे में तो मैं फिर से आज रोचुका एक नए वीडियो के आसाथ तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले सांट्रेंक हैस्टेक वन कॉरियन रामे के बारे में यह ड्रमा कैसा है आपको कहां पर देखने को मिलेंगे कितने सारी एपसोर देखने को मिलेंगे किस तरह का है देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए इस सारी चीटे हम इस वीडियो में बात करेंगे तो क्या करना है आपको वीडियो को last तक देखने है अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो एक like करना और हमारे चैनल पे पहली तफ सब्सक्राइब कर ले वotion लेथ करे लेए ताकि जब भी नभी वीडियो डिले उसके 9 depiction आपको सबसे पहले मिल सके क्योंकि यहां पे हमेशा नए ड्रामे से लिए डिवी 2 हमेशा आती रहती है So soundtrack Hashtag One यह ड्रामा आपको DGN Plus Hotstar पे Hindi dubbing के साथ देखने को मिलता है जिसके rating है 8.13 की out of 10 और इस ड्रामे में आपको total 4 episode देखने मिलते हैं जिसके running time है 44 minute है यह एक 100 ड्रामा है अब इस ड्रामे में कहानी आपको क्या देखने को मिलता है अगर बात के जाए इस ड्रामे में स्टोडी की तो इस ड्रामे में इस कहानी आपको देखने को मिलते है सिन्भू और येंसू यह दोनों बचपन से ही best friend है सिन्भू एक photographer है और दूसरे तरफ अपनी ड्राम के जो female lead है जिसका नाम है यून्सू वे एक lyricist है लेकिन समब तो रीजन उसके जो lyric से उसमें उतना चारा feel नहीं होता है वो दर्द नहीं होता है जिसके बज़े से उसके जो lyric से हमिसा reject कर दिया जाता है अब इन सब चीजों में उसको मदद करने के लिए सिंभू उसका साथ रहने आता है क्योंकि उन्सू उसको मतलब अपनी help करने के लिए बोलती है तो उसके साथ में उसके apartment में रहने के लिए जाता है हम गहाने में देखते हैं कि सिन्बू मतलब की यूंसू से वन साइडेड लव करता है लेकिन वो उसे एक्स फ्रेस नहीं कर पाता है अपनी दोस्ती के बज़ा से उसे साइड ये डर होता है कि उसकी जो फ्रेंसिप है वो खराफ में हो जाए इसलिए उसे वो नहीं बता पाता है इन सभी चीजों के बारे में यूंसू को कुछ भी पता नहीं होता है अब दोनों ये के साथ एकी फ्लाइट में रह रहे हैं एकी रूम में रह रहे हैं तो क्या सिन्बू उसके दिल में मतलब अपने लिए प्यार जगह पाता है इनी सभी चीजों को जानने के लिए आप तक देखना पड़ता है, अब इस ड्रामे में आपको बहुत जबर्दस friends वाली bonding देखने को मिलेगा, One Sided Love देखने को मिलता है, मतलब One Sided वाली जो feeling होतीं, वो देखने को मिलता है, किस तरह से दो दोस्ट, यह मतलब की प्यार में पड़ते ही, ये सारी चीछे आपको देखेने कूँ मिलती है, इस ड्रामे के अंधर, तो जारा ये वासा मुझे की, मतलब किस किस के पास, यहाँ पर किस किस के पास, मेल या फिर female friend है, उजारा हमें comment करें, जारा हमें भी मतलब ग्यान की अभूती हो, आते हैं मुद्धे पर, बात के जाएं, इस ड्रामे के डविंग ही तो डविंग बहुत ही अच्छी है, भाई, डिजिन प्लस होड़ स्टार के डविंग ही तो डविंग तो अच्छी होगी, डविंग के लिए में मतलब आपको थोड़ा सा भी कहीं पर भी, ओ, क्या बोलते हैं न, सिखायत करने का मौका नहीं मिलता है, अगर बात के जाएं, मतलब म्यूजिक के वो भी बहुत ही जबर्दस थे, और सिनिमेटर ग्राफिज से लेकर, मतलब क्रेक्टर डेवलमेंट से लेकरके, फिर्स रेक्षिन से लेकरके, हर एक चीज बहुत ही फरफेक्ट है, अब मतलब जदी ज़्यादा इमोशनल होती हो, तो इसमें आपको इमोशन सीन्स वाल, बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है, और उसे, मतलब क्वेस करने वाला होता है, लेकिन नहीं कर पाता है, और उसे छोड़ के चला जाता है, वह वाला जिस जो सीन है, मतलब आपको बहुत ही ज़्यादा आठ टाचिंग लगीगी है, और तो सीन्बू के लिए आपको बहुत ही बुड़ा फिल होगा, और वहाँ पे आप बहुत ही ज़्याद इमोशनल हो जाओगा, जैसे कि मैं हो गया था, और अगर आपको एक रोमांटिक ड्रामा देखना पसंद है, जिसमें इस तरह के मतलब की इमोशन्स हो, तो आपको इस ड्रामा को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए, ए ड्रामा आपको डीजनी प्लस पे हिंदी डबिंगे साथ देखने को मिल जागा, तो जा करके चेक आउट कर सकते हूँ, अभी तक आपने इसको देखने स्टार्ट नहीं कि है, तो जाए, प्लीज देखे, मैं मतलब highly recommend करूँगा कि इस ड्रामा को आपको बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए, और इस ड्रामा को देखने को बाद आप सोचोगे कि कास इसका और भी एपिसोड हो था, और भी ज़्यादा लंबा होता है ड्रामा तो देखने में बहुत ही माजाता हूँ, सज में आप मिस करोगे, तो यही सारी चीजे हैं इस ड्रामे के अंदर जो कि आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा connect करता है, सो अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाई, जेहिन, टेकिया, अगर उनसु यही चाहती है तो, तो हमेशा दोस्त बन करी रहना होगा,